स्वागत है आप सभी का स्टैटिक जीके में। आज हम बात करेंगे पावलव के अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत को, यानी कि इंग्लिश में कहें हम कंडीशनल रिस्पॉन्स थियरी को, इसको हम C.R Theory भी कहते हैं। पूरी डिटेल में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, बहुत ही छोटी वीडियो है तो पूरी वीडियो बहुत ही एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। चैनल पे नए आए हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन पे जरूर प्रेस करिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। आपके सामने एक टर्म दिख रहा होगा, अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत। इसको हम इंग्लिश में कहते हैं कंडीशनल रिस्पॉन्स थियरी, या फिर आप इसको C.R Theory भी कह सकते हैं, ठीक है। और ये C.R Theory किसने दिया था? ये दिया था आईपी पावलोव ने, ठीक है। अब ये बात करते हैं पावलोव की, तो पावलोव कहाँ के रहने वाले थे? पावलोव थे आपके रसिया के, यानी कि रूस के रहने वाले, और 1904 में इनको इसी सिद्धांत के लिए नोबेल प्राइज भी दिया गया था, ठीक है। जितनी बातें मैं बता रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारी की सारी चीजें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। तो 1904 में इनको इन्होंने प्रयोग किया और इसी के लिए इनको नोबेल प्राइज भी मिला, ठीक है। अब जितने भी चरण यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, अब ये सब कुछ जानने से पहले मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि यूसीएस क्या होता है, यूसीआर क्या होता है, इन सबके फुल फॉर्म क्या होते हैं और ये चीज होती क्या है, ठीक है। कुछ हम फुल फॉर्म की बात करते हैं, जैसे यहां पर लिखा गया है यूसीएस यानी कि अनकंडीशनल स्टिमुलस, ठीक है। इसको हम कहते हैं हिंदी में स्वाभाविक उद्दीपक, यानी कि अगर जिस किसी भी अंदर, जिस किसी भी मनुष्य या फिर किसी भी जानवर के अंदर अगर लालच पैदा हो जाती है, किसी भी चीज को देख करके लालच पैदा हो जाती है, वही होता है स्वाभाविक उद्दीपक यानी कि अनकंडीशनल स्टिमुलस, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं सीएस की, यानी कि कंडीशनल स्टिमुलस की, जिसको देखने के लिए किसी भी प्रकार की कोई प्रतिक्रिया की जरूरत नहीं होती, ठीक है। और पावलोव साहब ने अस्वाभाविक उद्दीपक को इस जो है कुत्तों पर जो शोध किया है उस पर उन्होंने घंटे का इस्तेमाल किया है, घंटे का इस्तेमाल किया, ठीक है। तो ये हो गया, हमने सीएस की बात कर ली। अब हम बात करते हैं यूसीआर की, ठीक है। जो यूसीआर होता है और जो मैंने अभी आपको ऊपर बताया था क्या, यूसीएस और यूसीआर, ये दोनों आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं, क्योंकि ये जो यूसीएस होता है ये अनकंडीशनल स्टिमुलस है, यानी कि स्वाभाविक उद्दीपक है। इसको देखने पर लालच पैदा होती है और लालच पैदा होने के बाद क्या होता है, वो होता है हमारा यूसीआर। अगर मान लीजिए कि आपने खाना देखा और आपके मुंह में लार बनना स्टार्ट हो जाता है, तो वही लार जो बनता है वही होता है अनकंडीशनल रिस्पॉन्स, यानी कि यूसीआर की हम बात यहां पर करेंगे, ठीक है। और जो सीएस आपके सामने लिखा गया है कंडीशनल स्टिमुलस, कोई प्रतिक्रिया ना होना, तब कभी भी, भी जो है लार उत्पन्न हो जाता है अगर, तो उसको हम बोलते हैं C.R, ठीक है। तो हमने सारे फुल फॉर्म आपको बता दिए और इन्होंने प्रयोग किस पर किया था, इन्होंने कुत्तों पर प्रयोग किया था, ठीक है। मैंने सभी साइंटिस्ट के बारे में बता रखा है किसने जो है किस जानवर पर प्रयोग किया है। अगर आपने नहीं देखा, मैंने ट्रिक से बता रखा है, आपको एक मिनट में तैयार हो जाएगा। अगर आपने नहीं देखा, ऊपर आई बटन में आ रहा होगा या फिर लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से भी आप ट्रिक वाली वीडियो देख लेना, ठीक है। तो यहां बात करते हैं प्रथम चरण की, यानी कि फर्स्ट स्टेज की। तो पावलोव साहब ने स्वाभाविक उद्दीपक यानी कि अनकंडीशनल स्टिमुलस को इन्होंने भोजन के तौर पर यहाँ पर माना है, ठीक है। और जो स्वाभाविक अनुक्रिया है यानी कि यूसीआर को इन्होंने लार माना है। उन्होंने के पास उनके पास एक कुत्ता था और उस कुत्ते को जब वो भोजन देते थे तो वो देखते थे कि उसके से लार टपकने लगता था, ठीक है। तो ये प्रथम स्टेज में उन्होंने पाया कि अगर मैं उसको भोजन दे रहा हूं तो वो तो कुत्ता हो गया, अगर कोई जानवर है, अगर कोई सॉरी अगर कोई इंसान है, अगर उसको भी भूख लगी हुई है, बहुत दिन से वो भूखा है, तो उसके अगर वो खाना देख लेगा तो उसके मुंह से भी लार टपकने लगेगा, ये तो खैर कुत्ता है, ठीक है। तो ये चीज उन्होंने पाई कि अगर मैं उसको भोजन दे रहा हूं तो मैं देख रहा हूं कि उसके जो है मुंह से लार टपकने लग रहा है, ठीक है। तो प्रथम स्टेज में उन्होंने ये देखा। अब हम बात करते हैं दूसरे स्टेज की यानी कि द्वितीय चरण की। तो उन्होंने क्या किया, अस्वाभाविक उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक उन्होंने जोड़ दिया, ठीक है। फिर वो देखते थे कि रिजल्ट क्या आ रहा है, तो वो रिजल्ट देखते थे कि रिजल्ट आ रहा है हमारा स्वाभाविक अनुक्रिया, यानी कि उन्होंने अस्वाभाविक उद्दीपक को उन्होंने घंटी के तौर पर माना। मैंने अभी आपको बताया था कि कंडीशनल स्टिमुलस क्या होता है, सारे के सारे मैंने डिटेल में आपको बता रखा है, तो इसमें मैं पूरे डिटेल में नहीं बताऊंगा, सिर्फ मैं सीएस और यूसीआर इस तरीके से टर्म का यूज करूंगा, ठीक है। तो अस्वाभाविक उद्दीपक उन्होंने यानी कि कंडीशनल स्टिमुलस माना और उन्होंने इस अपने प्रयोग में घंटी का इस्तेमाल किया है कंडीशनल स्टिमुलस के लिए, ठीक है। और जो स्वाभाविक उद्दीपक है ये तो ऑलरेडी इन्होंने भोजन के तौर पर ही लिया है। जब वो कुत्ते को घंटी बजा करके तब भोजन के साथ देते थे, यानी पहले घंटी बजाते थे फिर भोजन देते थे, तब भी वो देखते थे क्या हो रहा है, तब भी उस कुत्ते के मुंह से लार टपकने लग रहा है, ठीक है। इस तरीके से कॉन्टिन्यूअस वो देखते गए। फिर उन्होंने ये सोचा कि अब मैं एक तीसरा अपना चरण स्टार्ट करता हूं, थर्ड स्टेज स्टार्ट करता हूं। और थर्ड स्टेज पे उन्होंने ये देखा कि जब वो सिर्फ घंटी बजाते थे तभी वो देखते थे कि जो है कुत्ते के जो है लार बन रहा है, क्योंकि कुत्ता अब इतना जो है अभ्यस्त हो चुका था, इतना वो अब एक्सरसाइज में आ गया था कि जो है जैसे ही उसको पता चल गया था कि जैसे ही घंटी बजेगी मुझे खाना मिलने वाला है, तो उसी खाने के लालच में उसके मुंह से लार टपकने लगता था। तो वो सिर्फ और सिर्फ घंटी ही सिर्फ बजाते थे तो भी उसके मुंह से लार टपकने लगता था, ठीक है। तो तीन चरण में उन्होंने ये चीज पाई। तो पहले तो पावलोव को जब उन्होंने अपना प्रयोग स्टार्ट किया था तो उनको लगा था कि जो मेरा प्रयोग है वो कुत्ता जो है स्वाभाविक उद्दीपक को देख करके ही स्वाभाविक अनुक्रिया करेगा, ठीक है। लेकिन इनको फिर जब अंत में इन्होंने ये तीसरा चरण अपना कर लिया तब इनको पता चला कि नहीं, ये तो अस्वाभाविक उद्दीपक को भी देख करके अनुकूलित अनुक्रिया करेगा, ठीक है। इसीलिए जो इनकी थियरी है, इनके सिद्धांत को हम अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं, ठीक है। पूरी डिटेल मैंने आपको समझाने की कोशिश की, आई होप कि आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको समझ में आ गई है मुझे आप वीडियो एंड होने के बाद कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। तो अब मैं इसमें से आपको एक चीज और बताता हूं कि इनका जो ये कॉन्सेप्ट है, इनकी थियरी है, इनको किस और उपनाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इनके जो सिद्धांत थे, इनकी थियरी थे, इसके कुछ उपनाम भी थे और ये उपनाम कौन थे मैं आपको बताता हूं। इनको हम C.R. Theory भी कहते हैं, प्राचीन परंपरागत अनुबंध सिद्धांत भी कहते हैं, संबंध प्रक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं और अनुबंध का सिद्धांत भी कहते हैं, और एक और कहते हैं शरीर शास्त्रीय सिद्धांत। तो इतने सारे उपनाम भी इनके सिद्धांत के होते हैं, तो आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है, इन सभी नामों से भी इनकी थियरी आ सकती है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो पूरे डिटेल में मैंने आपको बताने की कोशिश की। आई होप कि आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी। प्लीज अगर वीडियो आपको पसंद आती है, वीडियो को आप लाइक कर दिया करो, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब बटन पे जरूर प्रेस कर दिया करो, ठीक है। Thank you so much for watching this video. Keep smiling, stay home, stay safe.